दोस्तो आज हम ये दूसरा एपिसोड पार्ट टू बना रहे हैं कोलवार्ड से जो के सूरत के पास कामरेज के पास आया हुआ एक गाउं है जहां 150 पेर जो हैं फैंसी पिजियन्स की अवेलेबल हैं पिछला वीडियो नहीं देखा तो जाकर देख सकते हैं उसमें हमने पूर अब ये मौदेना का दोस्तो जोड़ा देखर रहे हैं ये भी 3000 रुपे का और फिर से इन्होंने अंडा ले कर दिया और दोनों ही मौदेना के बच्चे इन्होंने बड़े किये हैं तो बहुत अच्छी डील है आप दोस्तो इनके पता नहीं पिछले वीडियो से क्या रिस् आप वेसे भी काउंट कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि स्रिफ शिंगल सिंगल पेर खरीदना चाहते तो वह भी प्राइज बड़ा रिजनेबल है तो मोदेना पिजन आप जोड़ा देख रहे हैं एक और जोड़ा देख पर पहली बार है तो सब्सक्राइब बटन दबा कर गंटी मौल उप्सन दबा दीजिए ताकि हिंदुस्तान के हर कोने से मैं वीडियो लेकर आता हूं तो आप लोगों तक पहुंचते रहें बहुत जल्द हम आप लोगों के लिए जोइन बटन की फेसिलिटी ओन करेंगे पेट गुरुजी चैनल पर तो जिसकी वज़े से आपको हम वेसे वीडियो लेकर आएंगे जो बहुत सस्ती चीज़े हमारे चैनल पर आती हैं जो हमारी फीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं 300 रु प्रॉसेस करेंगे लेकिन वो सिर्फ हमारे मेंबर्स को दिखेंगे ठीके तो मेंबर्सिप लेहने का फाइदा यह होगा कि अगर आप मेंबर्सिप हमारी लेते हैं तो आप वो वीडियो देख सकते हैं कि जो ultimate बिलकुल lowest price में हैं और वो चीज़ आप डायरेकली खरीद भी सकते हैं तो आपके लिए फाइदे की डील होने वाली है मुखी का जोड़ा देख रहे हैं यह एक और ब्रीडिंग पेर इसका दोस्तों इन्होंने हम कहते हैं आप लोग पर्शनल चाहिए और खरीद यह विकॉज डिलीवरी में दो मेल आ गए फीमेल आ गए फिर आप चेनल पर आकर कमेंट करते हैं कि यह हुआ तो उसमें चेनल ने वीडियो बनाने वाला कैसे जिम्मेदार है विकॉज यह चीज कई बार जाने अंजाने से विडियो बनाते हैं ना कि हमारा परपस सेल करना होता है हमारा मकसद होता है कि एक नए फार्म को यूट्यूब पर लेकर आना जहां आप लोग उसको विजिट करके कुछ नहीं खरीद पाए तो कुछ नहीं लेकिन उसको देख पाए अच्छे से उनसे कुछ जानकारी ले पाए आप अपने सहर के अच्छे अच्छे सेलरों से मिल पाए अच्छे अच्छे ब्रिडरों से मिल पाए यह दोस्तों हंगेरियन पिजिंस कहे जाते हैं हंगेरियन की क्रोस ब्रीड है प्यॉर ब्रीड तो नहीं है प्यॉर ब्रीड हमने पिछले वीडियो में डाले थे 12 12,000 रुपए के जोड़े थे लेकिन ये अगर आपका बजट कम है तो ये 4,000 रुपए का जोड़ा है 4,000 रुपीज का जोड़ा है इसमें भी अंडे रखे हैं इसने तो सारी मास्टर पेर हैं ये किंग की पेर है माशालला और ये प्यूर कॉलेटी में किंग की ब्रिडिंग पेर है जिसका आठ हजार रुपे इन्होंने प्राइज रखा है चलिए अब फिर से सेलर की तरफ में बार बार बता रहा हूं को बता रहा हूं तो सरफराज भाई सरफराज सेख इनका नाम है यह सूरत के कोलवार गाम से हैं जो सूरत से धक्रीबन 15 किलोमेटर है कामरेज सरक दूड़ें वीडियो में कहीं भी किसी भी समय पर आप लोगों को बताएंगे तो वीडियो में पूरी तरीके से देखना है ताकि आपको नमबर का मिल जाए पूरी तरीके से उनका एड्रेस मिल जाए और आप उनको आसानी तक पहुंच सके अब ये एक और मुखी का पेर देखे रहे हैं जिसमें ब्लेक मुखी और पीछे जो है वाइट मुखी है ये भी दोस्तों 3500 रुपे की सभी मास्टर पेर है और दोस्तों यहां पर ये वीडियो में ये खासियत है कि इनके पास इतनी भी दोस्तों मास्टर पेर हैं हमने पिछले वीडियो में बहुत सारी मा बेचते ही वोपेर आपको फ्री हो जाने वाली है ठीक है तो आप जल्दी से इनको कॉंटेक कर सकते हैं और बहुत जल्द आप लोगों को कुछ कवरी ये बताना चाहता हूं कि हमारा जो बर्ड ब्रेडिंग सेट अप है उस पर भी हम पीजियन्स भी रखने का मेंने इरादा किया और पीजियन्स भी रखोंगा बहुत अच्छी कौलेटि में पीजियन्स में लाकर वहां पर रखोंगा ताके पीजियन्स से रिलेटट जो आपको गाइडलाइन है वो में देशको और उसमें हम दोनों ही पिजियन्स थोड़े थोड़े रखेंगे हाइफ फैंसी भाई साब के यहाँ हैं फिर भी यह मास्टर पेर हटा रहे हैं सायद इनको कुछ दिक्कत होंगी वैसे इनका नाम जो है जैसे मैंने सरफवराज सेख बताया कोलवाड नियर सूरत गुजरात से तो इन्होंने अपने पिजियन लॉफ्ट का नाम रखा है एसस पिजियन लॉफ्ट है देखिएगा जरूर पहला वीडियो कर नहीं देखा बहुत बड़ा बहुत सांदार वेंटिलेशन वाला इन्होंने पिजियन लॉफ्ट बनाया है अब चलिए एक और फेंटेल का जोड़ा देखते हैं इंडियन फेंटेल ही इसको हम कहेंगे इंडियन फेंट कहां गई काफी लोग आज भी अंजान है पेटगूरू चैनल जो गुजरात की पहली चैनल थी जिसने एक लाग सब्सक्राइबर कंप्लेट किये वो चार महिने पहले डिलीट कर दी थी यूट्यूब ने उसके बाद हमने इस चैनल को खड़ा किया जिसका नाम रखा है हमन पेट गुरू चैनल तो आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया या पहले किया था तो इस चैनल को फिर सा सब्सक्राइब कर लीजिए अब संदर एक और फैंसी पिजिन्स की पेट 2500 रुपीज में है अब दोस्तों यहां पर मैं बार बार बता दाओं फैंसी पिजिन्स उन लोगों के लिए हैं कि जो ज्यादा टाइम नहीं दे पाते पिजिन्स को फैंसी पिजिन्स को आप थोड़ी देर भी दूप खाने नि निकालेंगे तो वो उसके बाद आने में उनको टाइम ज्यादा लगता है और कई बार इसा हो सकता है कि आपको जाना हो ओफिस आपको अपने काम पे जाना और वो वापिस नहीं आते और कई बार इसा होता है बाज सिकार कर ले या बिल्ली सिकार कर ले या डोग सिकार कर ल तो यह बात कर रहे थे कि उन लोगों के लिए fancy pigeons बहुत suitable है विकाज मैंने दोनों ही तरीके के pigeons रखे हैं जब मैं college में था छोटा था दसवी से लेकर लगबग मैंने जब अपनी graduation कंप्लीट की तब तक मैंने pigeons रखे थे 7-8 साल तक मैंने रखे थे pigeons तो high flying रखे थे और रोज आना का यही तकलिफ था कभी दो pigeons रात को बाहर सोते थे कभी तीन तो इस तरीके से प्रॉब्लम्स होती थी सेटीनेट की भी इनके पास pigeons की काफी variety है आने वाले एपिसोड में तीसरा पार्ट भी आने वाला है तो यह दूसरा पार्ट है सेटीनेट की breeding पेर इनके पास 3500 इनके प्राइस थोड़े से किसी में आपको हाई लगेंगे काफी लोग कहते हैं कि सस्ता मिलता है कमेंड करने से अच्छा है आप वहां से जाकर खरीद लीजिए अगर आप सूरत वालों को सस्ते महंगा के रहे हैं और आप अगर में कहता ह आपके यहां सस्ते हो यह और हो सकता है यहां सस्ते हो तो वहां भी मेंगे हो तो हर जगा का और कॉलेटी के हिसाब से प्राइस अलग अलग हो सकता है अब दोस्तों यह भी किसी फैंसी फिजिंस की क्रोस ब्रीड है यह भी 2500 रुपे की और इसके ने भी अंडे रख दिये ह तो लगबग इनके पास पांच लाग से उपर के कबूतर है और डेर सो जोड़ी कबूतर मतलब तीन सो कबूतर इनके फार्म में अभी अभी अवेलेबल है पिछला वीडियो दो दिन पहले डाला था और आज हमने फिर से एक और वीडियो डाला देखिए इनके बच्चे भी ह अब देखिए माशाला हरेक में इनकी धाकड ब्रीडिंग हो रही है अब यह उस्ट्रेलियन परपन की ब्रीडिंग पेर है जिसका 2000 रुपीज रखा है दोस्तों यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि आप अपने कबूतरों को दाना देते हैं तो दाने से कुछ भी कि अब देता है वेज़टेबल फ्रूट्स देते हैं इनको आप दे सकते हैं लेकिन इनको आप डिल डिल नहीं सकते तो इनके लिए तो आがशादाना इसें को मेरे पास में मिल जाता है और यह प्रोड़क को मैं इसलिए प्रमोट करता हूँ आप सोच सकते हैं 300 रुपे का है तो मैं कमाने का इसमें 50 या 100 रुपे होगा लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे जो कबूतर प्रेमी है जो पाल रहे हैं अच्छे से कबूतर उनको एक complete nutrition मिले तो आप रोटी अगर खिलाते हैं कबूतर को रोटी या naturally डाले हुए हैं तो अगर ज्यादा भी अगर बर्ट्स को चला गया तो कोई tension नहीं है तो उससे क्या होगा कि कबूतर को जो सारे विटामीन मिलेंगे तो वो बीमार नहीं होगा मैं नहीं कहता हूँ कि सिर्फ ये प्रोड़क्ट दीजे दूसरा कोई भी आपको मिल रहा है इससे complete इनकी ग्रोथ होगी और अगर complete ग्रोथ दोस्तों होगी तो वो बीमार नहीं होगे तो दोस्तों काफी जोड़े हमने आगे देखे 1525 रुपे के थे अब सिराजी के चलिए देखते हैं अब दोस्तों ये सिराजी के पठ्थे आप देख रहे हैं 2500 रुपीस में आप पूरा वीडियो नहीं देखते हैं जैसे अभी हम 11 मिनिट 12 मिनिट पे पहुंच गए हैं तो मुझे नहीं लगता है कि सभी लोग 12 मिनिट तक पहुंचेंगे तो जो टिप्स मैं कुछ वीडियो में आगे देता हूँ वो पीछे देता हूँ जिसकी वज़े से किसी का भला ह पूरी तरीके से देख भाल करिए जिसकी वज़े से वो बीमार नहीं होगा और आपको भी वो सोक करने में मज़ा आएगा और आप फिर उस सोक को आगे बढ़ा सकते हैं बहुत सांदार पीजियो देखे सरफराज बाई के एसे पीजियो लोग सूरत से तो कैसा लग रहा है दोस्तों एपीसोड आप लोग मुझे जरूर बताईएगा और दोस्तों बता दूखे जो लोग मुझे वीडियो डलवाना चाहते हैं वो बोलते के अजुभा वीडियो डाल दीजिये तो इस नोट राइट वे तो टॉक विद यूट्यूबर लाइक एनिबडी किसी भी ऐ आप अगर अपना पचास जार एक लाग रुपे का माल सेल कर रहें तो 300 रुपे फीस देने में आपको इसी आनाकानी करते हैं जिसे पता नहीं क्या है वो अपनी मेहनत करता है यूट्यूबर और आपके दर्सों को तो अपने दर्सों को तो वीडियो पहुचाता है तो हम भी अपनी फेमेली में थोड़ा सा बीजी रहते हैं तो जिसकी वज़े से हमें प्रोसेस करने के लिए जो है इमर्जंसी चार्जिस लगाने पड़े हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आ रही है अब पिछले वाइट दोस्तों आपने पाउटर के और मैं ट्वीटर में मेरा अकाउंट देता हूँ अगर आप ट्वीटर यूज़ करते हैं तो मुझे जाकर फोलो कर लिजी और मेरी ट्वीट को रिट्वीट करके उस चैनल को वापिस लाने में हम अभी भी जो है हिम्मत नहीं हारी है और हम मेहनत कर रहे हैं अब पूरी सा से हम अमारी जो चैनल चली गई है उसको वापिस खड़ा करेंगे और उसमें हमें मदद मिरेगी ठीक है चलिए सर्फराज भाई के नंबर दोस्तों एक और बार में आप लोगों को बता देता हूं ताकि अगर आपने आगे मिस कर दिया है तो इधर वापिस आपको नंबर म देखेंगे बड़ी सईबathon इनके पास लाहार यह यूरोपियन सीराजी आ है ऐसा हिनों ने कहा है 5000 रूपे में दूहाजरर रूपे मैं सीराजी है अगर किसी को रिक्तेता है mail की अच्छे mail की तो वो भी contact कर सकता है नंबर है चोरा सी छे सो सिक्स डबल जीरो वन डबल फोर एक सो चव्वालिस थ्री सेवन सेथीस सरफराज भाई कोलवार्ड सूरत से तो चलिए दोस्तो आज की एपिसोड को हम अब अलविदा कहने का टाइम आगे अगर आपका कोई भी पिजिन से related query है तो आप मुझे नीचे comment करिएगा मैं ज़रूर आप लोगों की help करना पसंद करूँगा और आप लोगों के लिए उस पर वीडियो हम बनाएंगे आगे और एक दो पिजिन देखने बाकी है तो उनको भी देखकर एपिसोड पूरा करिएगा और जब भी आप हमें support करना चाहते हैं तो दोस्तों आप सिर्फ ऐसा नहीं पेसे से support कर सकते हैं आप हमारे वीडियो को अगर पूरा देखते हैं तो वो भी हमें support होता है तो मैं आप से कहूँगा यह Hungarian Trumpeter जो है वो 6000 रुपे में mail है ठीक है अगर किसी को interested है purchase करने में दो तो आप हमें पूरा वीडियो देखकर लाइक करके कमेंट करके उच्छा बढ़ाते हैं वो भी support है वो पेसे से दिये गए support से भी कई गुना अच्छा support है तो पूरा वीडियो देखे पहली सेकंड से लेकर लास सेकंड तक यही हमारे लिए आपकी तरफ से मिला हुआ support है और यह बेस कीमती support है बहुत सारी सीरीजिस हम दोस्तों बना रहे हैं पेट गुरू चैनल पर मेरी सारी पेट गुरू जी चैनल पर हमारी सारी मेरी personal विजिट आ रही है कली में बरोडा जाकर आया हूँ बरोडा में हमने दो वीडियो कवर किये हैं वो भी आएंगे तो वहां पर exotic bird पिजियन्स सभी के वीडियो मिक्स में आपको देखने को मिलेंगे तो चली दूस्तों आज के लिए अलविदा लेते हैं मिलते के अगले से किसी exciting एपिसोड में आपका प्यार और सपोर्ट यूँ ही बरसाते रहेगा